उफक से निकला सेहर का तारा उठो जवानों उठो खुदारा अमसाल अला ताला के फजल से जलसा सलाना आस्ट्रेलिया में हुदूर अन्वर यदो लाव ताला बिन असर लजीज की बाबरकत शमूलियत के बाइस हमारे हाँ ना सिर्फ मुख्तलिफ आस्ट्रेलिया के स्टेट से आब आप दूर दरास का सफर तैकर के आएं हैं बलके इसके अलावा हमारे पास अस्टेलिया में अर्दगिर्द के दीगर जजायर और दीगर मुमालक से भी महमान तश्रीफ लाई हैं इन जजायर में फिजी, सौल्मन आ Raz暉न और वनुआटो आईलेंड हैं और इसके लावा मलेशिया और इनिनिनेशा भी हैं और इसके लावा गाना, युनाइटिट किंडम, युनाइटिट स्टेट्स और कैनिड़ा से भी हमारे हाँ महमान तश्रीफ लाए हैं जहां तक आस्ट्रेलिया के स्टेट्स का और स्यासूबों का तालुक है अहबाब हमारे हाँ दूर दराज के सफर को तै करके आए हैं मिसाल के तोर पर पर्त जो वेस्टन आस्ट्रेलिया का दारुल खिलाफा है वहां से अहबाब चार हजार किलो मीटर का सफर तै करके सिड्नी तश्रीफ लाए सिर्फ अपने प्यारे अमाम को देखने और उनकी मायत से मस्तफीज होने के लिए इस वकत स्टूडियोज में हमारे साथ आस्ट्रेलिया के मुर्बियान कराम तश्रीफ फरमा है हमारे साथ मुकरम मुहतरम मसूद अमद शाहिट साहिब तश्रीफ फरमा है जो कुईंजलेंड के शहर बिस्बन में ताइनात है उनके साथ तश्रीफ फर्मा है मुटरम मुलाना इम्तियाज अम्हद नवीत साहिब जो मुर्भी है साउथ आस्ट्रेलिया सूबा के और आजकल साउथ आस्ट्रेलिया के शहर एडिलेड में ताइनात है हम आपको खुशामदीत कहते हैं अपने स्टूडियो में मर्बियस साथ पहला स्वाल आपके लिए है कि हमें बताएं कि हज़रत अमीर मुमिनीन आई अई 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 इस साल नई तामीर शुदा मस्जिद बैतल मस्रूर का इस्टा फर्माएंगे इसके बारे में आपके किया ताफ्रा था आपके बैतल मस्रूर का मिनारा सर्जमीन अस्टेलिया पर बलंद हुआ है और वहां हम सब को बहुत खुशी है कि हज़र हमारे पास तश्रीफ लगा रहे हैं और उसका बनफसे नफीज इस्ता फर्माएंगे इस मस्चद की तामीर के मौके बड़ी दिखते भी हमें आई मखालिफीन ने मखालिफत भी बहुत की यहां तक कि जब यह इलान किया गया कि यहां पर मस्चद तामीर होने लगी है तो मखालिफीन ने महजद की दिवा हमारे हाथे के बाहर बोल लगा अवेजा कर दिया कि यहां नो मॉस्क और फिर इस तरहे मखालिफत में और भी बढ़ते चले गए लोकल अखबारात में भी मखालिफत में उन्होंने बहुत कुछ लिखा यहां तकि एक रात मैं अपनी फैमिली के साथ मिशन आउस में रह रहा हूँ अकेला ही तो बाहर गेट पर रात डेड़ बज़े शोर होना शुरू हो गया मखालिफीन कठे होकर बाहर आ गए और उन्होंने यह हंगामा कर दिया कि आप लोग गलत हैं यहां से इस मुलक को छोड़ दें और बाग जाएं और एक अजीब सी कफियत थी बच्चे भी सजदे में गिर गए और हमने दौाएं करने शुरू कर दी बहराल अल्ला ताला के फजल से वो वक्त टल गया और वो मखालफीन खुद ही बाहर से शौर का शराबा मचाते हुए वाहर लोट गए क्योंके पुलीस को भी हमने कॉल कर लिया था और उन्होंने भी उनको मुन्तशर कर दिया इस वक्त जो मेस्चिद की तामीर का सिलसला जारी है इसमें हमारे खुदाम हमारे अतफाल नाइनसार सबी मिल जुलकर वकार अमल में बरपूर हिस्था ले रहे हैं उसकी तामीर के लिया से भी मुक्तलिफ वकार अमल के जिरिये काम जो हैं वो भी हो रहे हैं और फिर हजूर году की आ हम पर तशिष रावरी के से जलसला में बच्चों के अंदर भी एक खास शौक हम देख रहे हैं बच्चे ओर बच्चों के के वो न्जबों की त्यारी कर रहे हैं मिल बैठकर कि हम हजूर आएंगे तो ये नज़म पढ़ेंगे, हजूर आएंगे तो हम इस तरह उनका इस्तक्बाल करेंगे, अजीब कैफियत है जो हमें नज़र आ रही है, अल्ला ताला वो जल्द दिन लाए, अब जल्से के बाद हजूर तो पुरौनर्णक मनज़र हम अपनी आँखो से देखेंगे, और अल्ला ताला इस मिनारे से भी इसलाम की आवाज को दूर नज़र नज़र पहुंचाने की तुफीक दे, अल्ला हुमस, इन्शाला ताला, मुलाना इम्तियाज नवीद साहिब, हम आप से सवाल करते हैं, अल्ला का फजल है कि अब आस्ट्रेलिया में भी मसाजित की तामीर एक जोर और शोर से शुरू हो गई है, और अधरत मसीम अज़र अल्ला इसलाम का जो इलहाम है, वस्य मकाना का, उसकी जलक हम इस मुलक में भी देख रहे हैं, अल्ला के फजल से, तो आप हमें, हमारे नाज़रीन को बताईए कि एडिलेड में भी अल्ला क वरकातू, ये बात भी बहुत ही एहमियत की हामिल है, कि ख़दा अल्ला के फजल से पहले तो सिड्नी में बैत अल्हुदा मस्जद थी, उसके बाद ख़दा अल्ला ने तुफीग दी, तो मेलवन में भी एक सेंटर जमाद को मिला, उसके बाद जैसे कि आप मरभी साब ने क लगाए के फद्धसे बिर्सीमन में मस्जद बने जारी है, लेकिन साथ-स्ट्रेलिया में बहुत अर्से से मस्जद की तलास जारी थी, लेकिन इसके हसूल के सिल से में हमें बहुत सारी मुशदाव पेश आ रही थी, और ये बात भी बहुत अस्टेलिया का दोरा फरमाया तो जो खिलाफत हाल है बैतल हुदा के साथ इसकी मनजूरी के सिलसले में भी बहुत सारी मुश्किलात जमाद को दर्पेश थी लेकिन खिलाफत की बरकाद जखें के जैसे हुदूर का कदम अस्टेलिया की सर्जमीन पर पड़ा तो वो तुमाम मुश्किलात जो उस हाल की मनजूरी में हाइल थी खुदा ताला के फजल से वो खत्म हुई और कुछ दिनों में ही उसकी मनजूरी आ गई यही चीज़ हम देखते हैं के खुदा ताला के फजल से हमें साउट अस्ट्रेलिया एडलेड में जो जगा नहीं मिल रही थी और जब खुदा ताला ने वो हमें जगा दी तो सबसे पहले जब वो जगा हमें जब उस वो पसंद आई तो उसमें एक और खरीदार ने हम से ज़यदा कीमत लगा के वो जगा ले ली और फिर ये भी खुदा का मौज़ा है कि डेड़ साल तक उसे पैसे अदा करने की तुफ़ीग ही नहीं मिली दुबारा जमीन मार्किट में आई और जो उसका मालिक था उसने दुबारा राप्ता किया जमात अहम्दिया से और खुदा ताला के फदल से जब जमात अहम्दिया ने उसकी कीमत उसे तैह हो गई जब मामला कौनसल में पहुंचा कि इसकी मस्जद की मन्जूरी दी जाए तो जिस तरह के मरभी साब ने फरमाया कि बहुत सारे लोग जो मुखालफीन थे वो सामने आए और मस्जद की मुखालफत की लेकिन यहां पर फिर मैं एक बात बताबा चला जाओं कि ये भी एक मौज़े से कम नहीं है और खुदा ताला की बरकात और खलाफत की बरकात में से है कि जब हुदूर का ये इरिशाद हमें मसूल हुआ कि जएदा सजएदा कुरान की नमाईश कुरान एग्जिबिशन जगा जगार पर लगाई जाए तो इस कुरान एग्जिबिशन की बरकतें देखें कि वो लोग जो जमात अमजिया को नहीं जानते थे और वो गवर्मेंट ऑफिशल जन तक हमारा पेगाम अभी तक नहीं पहुँचा था ख़दा आताला के फदल से वो पेगाम उन तक पहुँचा वो जमात के करीब आए जमात को समझने की उन्हें तवफीक मिली और जब लोगों ने इस मस्जद की मुखालफत की तो वो ही लोग थे जिनों ने कौनसल में जाकर भी और अपने हमें वो लेटर्स भी दिये जिसमें उन्होंने खास लोड़ पर कौनसल को कहा के हम इस क्रिमिनुटी को जानते हैं हम जानते हैं कि कितने पीसफुल और कितने ये काम करने वाली जमात है तो इन्हें हम भरपूर सिफारिश करते हैं कि इन्हें ये जगा जरूर दी जाए तो खदा अला के फदल से वो तमाम मरहले जो बहुत मुश्किल नजर आते थे और फिर यहां भी एक और देखें कैसा खदा अला का मौज़ा हुआ और खिलाफत की बरकात कि जो मनजूरी जिसे हम महीनों से जिसके पीछे लगे थे हजूर अईद ल्लाव ताला बेनसल अजीज पहली तरीक को यकम अक्तूबर को हजूर का कदम अस्टेलिया में पड़ा और सेकंड उसके नेक्स डे दो अक्तूबर को खदा अला के फजल से हमें मस्जद की मनजूरी अल्ला ताला ने अता अफरमाई और सारी जमात खदा अला के फजल से बहुत खुश है और उनकी एक उनमें जजबा पाया जाता है कि जैसे ही वो उसकी तियारियों के मरहला शुरू होता है वो जमीन हमें हैंड ओवर होती है तो खदा अला के फजल से हम वाँ पे नमाजे शुरू करें यह रत अला का बहुत फजल और रहसान है मुर्पिस साब हमें बताएं के सिड्नी में तो हजूर की तिशिया आवर से कबल बहुत हफ्तों से वकार अमल जारी थे प्रिस्पन की जमाद के अंदर उसके इतियारियां और खदाम के वकार अमल वो तिस नौयत के थे थे हाँ जैसे ही है इतला बिली के हजूर मच्चिदी के इतला के लिए यहां पी तिश्रीफ लाएंगे तो हमारे इतला मनसार और इतला तमामी का का में लगे और दिन भी देखते नहीं राद को बिनी जैनल को आरा और लगातार मसलसल काम करते रहें और क्योंके नई तामीर हो रही थी उस अलाके में उस जगह पर और तमाम इर्दगर का सफाई का बहुत ज्यादा काम करना वहां पड़ा तो जिसके लिए उन्होंने बहुत ही काम करना किया और इस तरहे वकारे अमल के साथ उन्होंने जगा की सफाई की तादीन करकी और मुक्तरिफ अंदाज से उसको खूब सूर्ट बनाने की कोशिच जो है बुजारी है वहाँ पर अभी हम यहाँ पर जलसे पर आ गए हैं ये भी एक देखें एक हजार किलो मीटर का ये फासला हमारे आपाब जो हैं वो जलसा में शमूलियत के लिए टह करके आते हैं और मैं हबाब जमात के अंदर भी हैं वो भी अपने फैमिली के साथ बच्चों के हमरा ये लंबा तवील सफर तै करके यहां बर जलसे में आए पहुंचे शामल हुए और फिर पीछे भी अभी कुछ हमारे ड्यूटी पे खुदाम है वो काम कर रहे हैं और ताके जब हज़ूर यह आपको अला के फजल से अफरीका में नाइजेरिया में वेस्ट आफरिका में एक तवील और सा खिदमत की ताफिक मिली और आप वहां अला के फजल से जामया-इमधिया नाइजेरिया के प्रिंसिपल भी रहे तो यहां जब तश्रीफ लाया आप तो जमात आस्ट्रेलिया तो इसके बारे में हमारे नाजरीन को बताइए कि उस डेस्क के थूरू क्या मसाई की जाती है यह ऐसा हुआ कि जमात हर साल अस्ट्रेलिया डे मनाती है और वहां पे बहुत बड़ा बैनर साथ हम वो जब परेड करते हैं तो इसमें लिखा होता है कि जमात अहमदिया लफ फॉर आल, हैट इट फर नन और जमात अहमदिया आस्ट्रेलिया वो हम जब लेके वहां से पुड़ेट कर रहे थे तो हमने देखा कि एक शिक्स हमारी तरफ दोड़ा चला रहा है और बेख्तियार वो कह रहा है कि I got my people, I got my people हमें नहीं समझ आई कि ये क्या कह रहा है तो वो कहता है कि मैं यहां से छे माँ के करीब को हरसा हुआ, मैं यहां था और मैं घाना से हूँ और मैं जमात अमदिया की तलाज में था और मुझे पता नहीं चल रहा था कि लोग हैं कहां, जमात का सेंटर कहां है, मैंने बहुत कोशिश भी की तो आज मैं घर पे वैसे बैठा वा था तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं भी प्रेड देखकर हूँ तो अल्ला ताला ने एक ऐसा मौज़ा मेरे साथ किया कि मैंने प्रेड तो देखनी देखनी थी मैं अपने लोगों से मिल गया हूँ और वो घाना से यहां पे तालीम हासल करने के लिए आए हुए थे तो उस पर फिर यह ख्याल आया कि क्यों ना यहां पर भी ऐसे लोग जो हैं तो आहमदी जो हम सुनते थे कि यहां पे हैं लेकिन वो गुमे हुए थे उनकी तलाश के सिलसले में अमीर साथ ने हमें हदाय दी के यहां पे अफरीकन डेस्क का क्याम किया जाए और वो दोस्त जो अफरीका के मुख्तलिफ मालिक से यहां पर आई हुए हैं और जमात के साथ उनका कोई तालुक नहीं है उने तलाश किया जाए फिर अफरीकन डेस्क का क्याम हुआ और अमीर साथ ने अजराही शफकत मुझे उसका इंचार्ज भी मकरर फरमाया और हमें जो अड्रेस्स थे हमारे पास वो लेके जब हम उन जगों पे पहुँचे जहां हमारी इतला के मताबिक वो लोग होने चाहिए थी तो वहां से पता चला कि नहीं यहां से तो वो शिफ्ट कर चुके हैं फिर उनों कुछ इस तरह के फिर लिंक्स बनते चले गए कि आखिरकार एक दिन हम उनके घरों पे पहुँच गए लेकिन क्योंकि हम उनके लिए अजनबी थे और उनोंने हमें उस तरह वेलकम तो नहीं का स्वालात करते रहे और तीन या चार विजिट के बाद उनोंने फिर हमें वेलकम का और बताया कि हम भी आमदी हैं फिर एक एमदी के जरीए दूसरे एमदी की तलाश हुई दूसरे एमदी के जरीए फिर तीसरे की इस तरह ख़दा ताला के फजल से हमें पांच एमदी फैमिलियां एडलिड में हमीं बिल गई और फिर जब अफरिकन डिस्क का क्याम हुआ तो उसमें उसका जो एक मकसद ये भी था कि अफरिकन कौमें हैं उनके अंदर तबलीग की जाए फिर वो सबसे पहले जो वो एमदी घराने जिने हमने तलाश किया उनकी तालीम तर्बियत का हमने इहत्माम किया जिसे उनके बच्चों को उनके जिसनल कौरान की क्लासिस का नकाद किया फिर नाजरा कौरान उसका हमने इहत्माम किया फिर बकाइदा रेगुलर शुरु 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 में तो दो या तीन माँ के बाद एक मीटिंग होती थी लेकिन अब खुदा ताला के फजल से हर की जो अफरिकन डेस्क है उसकी मीटिंग होती है और उसमें खुदाताला के फजल से पंदरہ से 20 अफरिकन भेहं, हमारी बहने और भाईव में उसमें शामिल होते हैं उसμεे फिर एक प्रोग्राम हम बनाते हैं किस तरह अफृकन्स के साथ राप्टे किये जाए और उन्हें इस तरह जमारत एहमदिया के करीब किया जाए इस स्लस्ले की कड़ी में ये भी बतादा चला जाओं के तेन हफ्थे पहले हमने अफ्रिकन जो नके एक क्योंकि आपको पता है के अफ्रिकन फुटबाल कείलने में बहुत तेज हैं तो इस नके साथ हमने एहमदी खुदान और आफ्रिकन भाईउं के साथ हमने एक फुटबाल का भी मैच का हित्माम किया और उसमें बहुत सारे और दोस्त भी उसमें शामिल हुए और इस तरह हमारे खुदाम भी उनके साथ उनके खेला और इस तरह भूँ बहुत करीब आया और खुदा आला के फदल से इस जल्सा सुलाला में भी साथ आठ के करीब हमारे बस्दों जजाकुमला मुरुबियान एक्राम आप दोनों का आपके तश्रीफ आवरीका तो अब हम वापिस लंडन स्टूडियो की दरफ चलते हैं इस ख़ायश और इस दौा के साथ के हुदूरि अनवर का ये बाबरकत दौरा हकीकी मानो में हर ल Dynamic से हम सब के लिए बाबरकत थाबच हो और ना सिर्फ एहमदियों के लिए बलके बरियाजम Australia के लिए भाई सियत मुंए ये बहुत बाबरकत थाबच थाबचत हो اللہ تعالی ہمیں इसकी तौफीक अदा फर्माए और हमदियत का पौदा पौदा आस्ट्रेलिया में फलता और फूलता चला जाए और यके बाद दीगरे हम नहीं नहीं मसाजद तामीर करते चले जाए اللہ تعالی इसकी हमें तौफीक अदा फर्माए असलाम अलाएकुम रहमतुलाह वबरकातु। इमाम ने है तुम्हें पुकारा।